दोस्तों, singing reality show Indian Idol season 14 के ग्रैंड फिनाले में अब महज कुछ ही घंटे और बाकी हैं और जिसके लिए शो के इस सीजन के सभी टॉप सिक्स फाइनलिस्ट के बीच कांटे की टक्कर देखने को मिल रही है। जी हाँ, वहीं अनन्या, अंजना, पीयूष, आध्या, शुभदीप और वैभव, इन सभी फाइनलिस्ट के मन में बस अब यही चल रहा है कि क्या वह इंडियन आइडल का विनर बन पाएंगे या फिर नहीं। वैसे भी फैंस अपने अपने फेवरेट कंटेस्टेंट्स को विनर बनाने के लिए जमकर सपोर्ट कर रहे हैं। जैसा कि अनन्या के फैंस अनन्या को विनर बता रहे हैं, तो वहीं दोस्तों शुभदीप के फैंस शुभदीप को। वहीं कुछ लोगों का कहना है कि इंडियन आइडल का विनर अंजना ही बनेंगी। जी हाँ, अब ऐसे में तो सबसे बड़ा सवाल यही है कि इंडियन आइडल के इस सीजन का विनर बनेगा कौन? क्या इस शो की विनर शुभदीप है या फिर अनन्या या फिर इनके अलावा कोई और कंटेस्टेंट? वैसे इंडियन आइडल के विनर को लेकर एक हैरान करने वाला अपडेट निकलकर सामने आया है। जी हाँ, विनर को लेकर पूरा पासा ही पलट चुका है। तो विनर को लेकर आखिर क्या है बड़ा अपडेट, जानेंगे आगे की वीडियो में सब कुछ। बस आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और हाँ, हमें comment करके यह भी बताना कि आखिर किसे आप इंडियन आइडल के इस सीजन का विनर बनते देखना चाहते हैं। जी हाँ, तो जैसा कि दोस्तों इंडियन आइडल के इस सीजन का ग्रैंड फिनाले थर्ड मार्च को है और टॉप सिक्स फाइनलिस्ट के लिए वोटिंग करने का 24 घंटे का ही टाइम दिया गया, जिसका वोटिंग रिजल्ट हैरान जरूर कर देगा। वैसे फिनाले से पहले इंडियन आइडल के विनर को लेकर कई सारे न्यूज चैनल्स अपना अपना प्रेडिक्शन कर रहे हैं। किसी प्रेडिक्शन के मुताबिक अनन्या को विनर बताया जा रहा है, किसी प्रेडिक्शन में शुभदीप को। लेकिन वोटिंग ज्यादा किसे हुई है और कौन रहा है पॉपुलैरिटी में आगे, विनर वही बनेगा। जी हाँ, और दोस्तों इसके मुताबिक तो शुभदीप बाकी फाइनलिस्ट पर भारी पड़े हैं और वह ये शो जीतने से महज एक कदम पीछे हैं। वहीं दोस्तों कुछ रिपोर्ट्स की माने तो अनन्या पाल इस शो की विनर बनी है, लेकिन दोस्तों सच बताएं तो अभी कुछ भी कंफर्म नहीं है, क्योंकि इंडियन आइडल का विनर कौन होगा यह कंटेस्टेंट्स के लिए वोटिंग और पॉपुलैरिटी पर डिपेंड करता है। जी हाँ, यानी कि विनर के लिए हमें ग्रैंड फिनाले का इंतजार करना होगा। वैसे आपके हिसाब से Indian Idol Season 14 का ग्रैंड फिनाले विनर कौन होना चाहिए, हमें comment में जरूर बताएं।